नमस्कार दोस्तों, मैं TAROT POOJA VERMA लेकर आई हूँ 13 JANUARY 2022 का राशिफल अपने टैरोस के द्वारा। ये बात करते हैं एरिस यानी मेष राशि के बारे में। आइए जानें मेष राशि के बारे में हमारे टैरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। मेष राशि वालों, कल के दिन हेल्थ में प्रॉब्लम आ सकती है, मन कहीं दुविधाओं में रह सकता है, मानसिक तनाव भी रह सकता है। और उसके बाद बात करती हूँ आपके धन संबंधी यानी कि वेल्थ। वेल्थ में भी लिटिल बिट प्रॉब्लम रहेगी, पैसे जहाँ भी उम्मीद होगी वहाँ से कल के दिन नहीं मिलने वाले। उसके बाद बात करती हूँ आपके रिश्तों की। रिश्ते कल के दिन आपके बहुत अच्छे रहेंगे, दाम्पत्य जीवन आपका काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आइए बात करते हैं वृष राशि यानी टॉरस के बारे में। टॉरस राशि वालों, आइए जानें आपके टैरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। टॉरस राशि वालों, कल के दिन हेल्थ आपकी बहुत अच्छी रहेगी, बहुत पॉजिटिव माहौल रहने वाला है, इर्द गिर्द के लोग भी आपके बहुत खुश रहने वाले हैं। और उसके बाद बात करती हूँ आपकी पैसों की। बहुत स्ट्रेस के बाद आपकी जेब में पैसा आएगा, यानी कि बहुत मेहनत करने के बाद ही कल के दिन मनी फ्लो हो सकता है। बात करती हूँ आपके रिश्तों की। आरामदायक स्थिति में रहेगा दाम्पत्य जीवन और डेफिनेटली यही कहना चाहूँगी कि बहुत आराम से ज़िंदगी में गुजर बसर कल के दिन रहने वाला है। आइए बात करते हैं जेमिनी यानी मिथुन राशि के बारे में। आइए जानें मिथुन राशि के लिए टैरो कार्ड्स क्या कहना चाहते हैं। मिथुन राशि वालों, कल के दिन हेल्थ बिल्कुल ठीक रहेगी, पॉजिटिव माहौल रहेगा, खुशनुमा रहेंगे और अपने आप को बहुत ही पॉजिटिव फील करेंगे। उसके बाद बात करती हूँ पैसों की, तो कल के दिन काम बनते बनते बिगड़ जाएगा, होते होते डील कैंसिल हो सकती है कल के दिन। और उसके बाद बात करती हूँ रिश्तों की। रिश्ते कल के दिन काफ़ी मधुर रहने वाले हैं। बात करते हैं कैंसर यानी कर्क राशि के बारे में। आइए जानें कर्क राशि के लिए हमारे टैरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। कर्क राशि वालों, कल के दिन हेल्थ आपकी ठीक रहेगी, खुश रहेंगे और लोगों को भी खुश रखेंगे। कल के दिन पैसे आपकी जेब में ज़रूर आएंगे, काम आपका बनेगा। बहुत दिनों से जो प्लानिंग्स कर रहे हैं कल के दिन वो कामयाब हो सकती है। उसके बाद बात करती हूँ रिश्तों की। लापरवाही नहीं करनी, जहाँ लापरवाही घटी वहीं दुर्घटना घटी, यानी कि रिश्तों में प्यार और सामंजस्य बनाने का दिन है कल का।
बात करते हैं लियो यानी सिंह राशि के बारे में। आइए जानें सिंह राशि के लिए हमारे टेरो कार्ड्स क्या बताना चाहते हैं। सिंह राशि वालों, कल के दिन हेल्थ आपकी ठीक रहेगी। थोड़ा सा ईगो में बिल्कुल भी नहीं रहना, यानी कि अगर ईगो मन में एक बार को आता है तो उसको साइड में कर दीजिए, क्योंकि ईगो से रिश्तों में खराबी आ सकती है। बात करती हूँ आपके पैसों की। डेफिनेटली कल के दिन पैसा आपके पास जेब में ज़रूर आएगा, सोचे समझे काम आपके ज़रूर बनेंगे। उसके बाद बात करती हूँ रिश्तों की। रिश्तों में मधुरता भी कल के दिन बनी रहेगी। बात करते हैं वर्गो यानी कन्या राशि के बारे में। <clears throat> आइए जाने कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि वालों, कल के दिन तो हेल्थ बहुत अच्छी रहने वाली है, खुश रहेंगे, घूमना फिरना सब मिलने वाला है कल के दिन। उसके बाद बात करती हूँ आपकी वेल्थ। कोई अगर बड़ा इंसान अगर आपको समझाता है कि इस तरीके से काम करो, आपकी ग्रोथ हो सकती है, तो यकीनन अगर कल आप उसकी बात मानते हैं तो ग्रोथ के चांसेस बढ़ जाते हैं। और उसके बाद बात करती हूँ आपके रिश्तों में। रिश्तों में दूरियां बन सकती हैं, कहीं ना कहीं कुछ अनकही बातें आपको चुभ सकती हैं। आइए बात करते हैं लिब्रा यानी तुला राशि के बारे में। आइए जानें तुला राशि के टेरो कार्ड्स हमें आज क्या बताना चाहते हैं। तुला राशि वालों, कल के दिन आपका मूड्स, आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक रहने वाली है। उसके बाद बात करती हूँ पैसों की, तो कल के दिन पैसे जेब में ज़रूर आएंगे, सोचे समझे काम कल के दिन ज़रूर बनेंगे। और उसके बाद बात करती हूँ रिश्तों में। रिश्तों में कहीं ना कहीं अनबन रह सकती है, मानसिक तनाव बन सकता है या कहीं किसी की कही हुई बात आपको चुभ सकती है। बात करते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, आइए जाने टेरो कार्ड्स क्या कहते हैं आपके। वृश्चिक राशि वालों, कल के दिन हेल्थ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। कल के दिन खांसी, जुकाम, ठंड, बुखार रह सकता है। उसके बाद बात करती हूँ आपके पैसों की, तो कल के दिन पैसे तो ज़रूर आएंगे लेकिन थोड़ा सा रुक रुक कर आएंगे। और उसके बाद बात करती हूँ आपके रिश्तों की। रिश्तों में स्थिरता कल के दिन ज़रूर आएगी, मजबूती बनी रहेगी और डेफिनेटली आपका दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहेगा। बात करते हैं सजिटेरियस यानी धनु राशि के लिए। आइए जानें धनु राशि के लिए हमारे टेरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। धनु राशि वालों, कल के दिन थोड़ा सा सोच समझ के खाएं पिएं, गला खराब हो सकता है, तबीयत खराब हो सकती है। उसके बाद बात करती हूँ आपके पैसों की, तो लिटिल बिट कन्फ्यूजन्स रहने वाली हैं, सोचे समझी चीज़ें भी नहीं होंगी, कुछ हो जाएगा कुछ बाकी रह जाएगा। कल का दिन कहीं ना कहीं डिप्लोमेटिक रहने वाला है। उसके बाद बात करती हूँ आपके रिश्तों में। रिश्तों में अगर चाहते हैं प्यार मोहब्बत बढ़ोतरी तो मेहनत करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के रिश्ते कामयाब नहीं होंगे।
बात करते हैं मकर राशि यानी कि capricorn. आइए जानें capricorn के टेरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। हेल्थ वाइज capricorn वालों, कल का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। तंदुरुस्ती फील करोगे और बहुत दिनों के बाद कल कहीं ना कहीं खुशियां मिलने वाली हैं। और उसके बाद बात करती हूँ आपके पैसों की। जितनी मेहनत करोगे उतना पॉकेट में आएगा। अगर मेहनत कम करोगे तो कम, ज़्यादा करोगे तो ज़्यादा। उसके बाद बात करती हूँ आपके रिश्तों की। बहुत दिनों से अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं और नहीं कर पाए, कल का दिन अति उत्तम है, कर सकते हैं। बात करते हैं aquarius यानी कि कुंभ राशि। आइए जानें कुंभ राशि के लिए हमारे टेरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। कुंभ राशि वालों, कल का दिन बहुत अच्छा रहेगा। सुबह से ही मूड, माहौल और पॉजिटिविटी एनर्जीज रहेंगी। बात करती हूँ पैसों की। पैसे आपकी जेब में कल के दिन ज़रूर आएंगे, लेकिन एक चीज़ कहना चाहूँगी, जहाँ प्यार से काम होता हो वहाँ घमंड दिखाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा ग्राउंडेड रहिए, पैसे ज़्यादा बरसेंगे। उसके बाद बात करती हूँ रिश्तों की। कल के दिन कुछ नए रिश्ते बनेंगे, डेफिनेटली प्यार मोहब्बत की बरसात होने वाली है। बात करते हैं pisces यानी मीन राशि के बारे में। आइए जानें मीन राशि के लिए हमारे टेरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। मीन राशि वालों, बहुत दिनों से अगर तबीयत खराब चल रही है तो कल के दिन भगवान की कृपा रहने वाली है। कल आप अपने आप को थोड़ा सा बेटर फील करेंगे। कल के दिन आपकी तबीयत ठीक रहेगी। उसके बाद बात करती हूँ आपकी ग्रोथ की, तो डेफिनेटली कल के दिन आपकी पॉकेट में पैसे, आपके बैंक में पैसे ज़रूर आने वाले हैं। और उसके बाद बात करती हूँ रिश्तों की। कन्फ्यूजन्स रहेंगी, मन में मुटाव रह सकता है, कहीं ना कहीं बिना सोचे समझे अगर आपने कुछ कहा तो उसके लिए आपको पश्चाताप रह सकता है। Thank you for watching this video. Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और एंड में कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें।